हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
तो
दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। Class eighth exercise 9.1 mensuration. दोस्तों इस एक्सरसाइज में आज हम जो वर्ग है, आयत है, त्रिभुज है या समानांतर चतुर्भुज है, उनके एरियाज, उनके पेरीमीटर्स वो निकालना सीखेंगे। और हम एक्सरसाइज प्रारंभ करने से पहले दोस्तों सबसे पहले हम उनके कुछ फार्मूले आपको बताते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम रेक्टेंगल की बात करें, देखिए हमारे पास यहाँ पर रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल का इसमें देखिए आपको ये पिछली क्लास में भी पता होगा, इसको हम आयत बोलते हैं। ये क्या है इसकी, सपोज इसको हम लेंथ मान लेते हैं एल और ये ब्रेथ। अगर हमने एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना हो तो हम क्या करेंगे, एल इंटू बी, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है। और अगर हमने इसका पेरीमीटर निकालना होगा, ये तो होगा क्षेत्रफल, हिंदी में भी लिख देता हूँ यहाँ पर। और अगर इसका हमें परिमाप निकालना पड़ जाए, पेरीमीटर निकालना पड़ जाए, तो हमने क्या करना, two into L plus B, ठीक है। पेरीमीटर कैसे निकालना है इसका, two into L plus B. ये हमने रेक्टेंगल का बताया। इसी तरह से अगला देखते हैं। देखिए अगर ये स्क्वायर हमें दिया हो तब, और वर्ग में सपोज कीजिए ये कोई भुजा ए है, तो हम इसका एरिया यानी कि स्क्वायर का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, क्योंकि स्क्वायर की सभी साइडें इक्वल होती है ना, तो ए इंटू ए यानी कि ए स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर, यहाँ पर आपको वो कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। और अगर इसी का हमें परिमाप निकालना पड़ जाए, परिमाप होता है इन चारों भुजाओं का योग, ठीक है ना। अगर इसका हमें पेरीमीटर निकालना पड़ जाए तो हम क्या करेंगे, फोर इंटू ए, क्या निकालेंगे, फोर इंटू ए, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। और अगर हमारे पास ट्रायंगल दी हो और ट्रायंगल में सपोज कीजिए इसको मैं एच मान लेता हूं और बेस को मैं यहाँ पर बी मान लेता हूं, ठीक। तो हमारे पास देखिए एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या आएगा, One upon two into B H. ठीक, बाकी अगर पेरीमीटर निकालना हो तो साइडें आपने वो देख लेनी कितनी है। अगर तो इक्विलेटरल ट्रायंगल है तब उसमें थ्री ए आ जाएगा, और अगर ट्रायंगल की साइडें जो भी अलग अलग दी होंगी उनको सबको हम प्लस कर देंगे। ठीक है, ये हमारे पास त्रिभुज का क्षेत्रफल का हमने यहाँ फार्मूला सीखा है। ठीक है, ट्रायंगल। उसके बाद देखिए ये क्या है हमारे पास, पैरेललोग्राम। बच्चों इसको हम शॉर्ट में ऐसे लिख देते हैं, ये पैरेलल होता है ना, इसका जीएम लिख के पैरेललोग्राम लिख देते हैं। ठीक, अगर इसकी ये बेस हो बी और इन दोनों भुजाओं के बीच की जो ऊंचाई है वो एच हो, तब इसका एरिया भी हम बी एच करके निकालते हैं। ठीक है, कैसे निकालते हैं इसका एरिया, बी इंटू एच। क्या लिख देता हूँ, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। कैसे, बी इंटू एच। ठीक है, समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। और इसका अगर पेरीमीटर निकालना हो तो हमें ये साइडों की जरूरत पड़ती है, उसी तरह हमने चारों को इनको जोड़ के इसका पेरीमीटर भी निकालते हैं। और अगर हमें सर्कल दिया हो तो सर्कल में क्या करना, देखने में वृत्त दिया है ये, अगर ये आर दिया हुआ है तो हमें एरिया ऑफ सर्कल कैसे निकालेंगे, पाई आर स्क्वायर. पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, या कई बार वो आपको थ्री पॉइंट वन फोर बोल देते हैं। ठीक है, और अगर हमने इसकी परिधि निकालनी हो, ठीक है, वृत्त की परिधि पेरीमीटर निकालना हो तो क्या फार्मूला लगाएंगे हम, पाई आर. क्या फार्मूला लगाएंगे हम यहाँ, टू पाई आर. आइए अब हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन प्रारंभ करते हैं। यहाँ लिखा है मेज के, और अगर हमारे पास देखिए ये समलंब की आकृति हो, यानी कि ये हमारे पास trapezium दिया हुआ हो, तो हम trapezium में क्या करेंगे, ये पैरेलल साइड्स हैं, इसको सपोज ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, और डिस्टेंस बिटवीन देम इनको हम एच मान लेते हैं। तो आपने क्या ध्यान रखना, एरिया ऑफ trapezium यानी कि समलम का क्षेत्रफल आपने कैसे निकालना, एक बटा दो गुणा समानांतर भुजाओं का योग गुणा उनके बीच की दूरी, कितना इनके बीच में डिस्टेंस है वो, और जो इनकी साइड्स दी हुई हैं उनका सम, ठीक है। और नेक्स्ट में देखिए, अगर हमारे पास समचतुर्भुज हो, समचतुर्भुज, समचतुर्भुज की क्या खासियत होती है दोस्तों, सभी भुजाएँ समान होती हैं बस इसकी, ठीक है, और विकर्ण आपस में एक दूसरे पर लंब होते हैं, ठीक है, इसको हम रोम्बस बोलते हैं, ठीक है। तो एरिया ऑफ रोम्बस कैसे निकालेंगे हम, यानी कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, अगर सपोज कीजिए यहाँ पर हमारे पास एक विकर्ण ये डी वन दिया हुआ है और दूसरा विकर्ण हमारे पास ये डी टू दिया हुआ है, तो इसका एरिया निकालते हैं one upon two D one into D two, यानी कि एक बटा दो गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण। इस प्रकार हम इसका जो है रोम्बस का एरिया निकाल सकते हैं। अगर हमें कोई स्पेशल पॉलीगन दिए हुए हों तो उनको हम या तो रोम्बस में कन्वर्ट करेंगे, उनके बीच में कटिंग कर लेते हैं अगर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसा जैसा कोई क्वेश्चन आएगा वैसे वैसे हम आपको इसके बारे में बताते रहेंगे। अब देखिए पहला क्वेश्चन देखते हैं इसका। एक मेज के ऊपरी पृष्ठ का सतह समलम जैसा है। अभी हमने आपको समलम का एरिया निकालना बताया था, ठीक है, समलम के जैसा है। यदि इसकी समानांतर भुजाएँ एक मीटर और 1.2 मीटर हैं और उन समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी 0.8 मीटर हो तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। The shape of top of surface of a table is a trapezium. Find its area if its parallel sides are 1 meter and 1.2 meter and perpendicular distance between them is 0.8 meter. हमारे पास यहाँ इन्होंने फिगर दी हुई है तो हम यहाँ साइड्स लिख लेते हैं। देखिए length of parallel sides, length of parallel sides कितनी है, 1 मीटर और 1.2 मीटर, दो साइड है ना। और डिस्ट-, इसको हिंदी में भी लिख देते हैं, समानांतर भुजाओं की लंबाई, ठीक, ये दोनों में यही आ जाएगा 1 मीटर और 1.2 मीटर। और उसके बाद डिस्टेंस बिटवीन देम, उनके बीच की दूरी।
पैरेलल साइड जो है इनके बीच की दूरी यहाँ पे दिया हुआ है, बीच की दूरी ये भी हमें दी हुई है 0.8 मीटर। अब हमने निकालना क्या है, एरिया, का एरिया निकालने को कहा इन्होंने, एरिया ऑफ trapezium, ठीक है, यानी कि समलंब का क्षेत्रफल। फार्मूला तो आपको ध्यान आ गया होगा, वन अपॉन टू, ठीक है, sum of parallel sides into distance between them, यानी कि one upon two into one plus one point two, ये दोनों साइडें हैं, इंटू जीरो पॉइंट एट, ठीक है। इस टू से मैं ये जीरो पॉइंट एट काट सकता हूँ, मेरे पास जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, और इनको प्लस करेंगे, नीचे लिखता हूँ यहाँ पे, जरा नीचे लिख देता हूँ इसको, इन दोनों को प्लस करेंगे आ जाएगा two point two into zero point four, और मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा, जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे दो चौके आठ और दो चौके आठ, अब एक डेसिमल ये है, एक डेसिमल ये है, दो डेसिमल, दो अंकों के बाद डेसिमल आना है, तो यहाँ आ जाएगा zero point eight eight metre square. ये फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ कंप्लीट हो जाता है। Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Have a nice day.
रूप है प्रचंड तू आरंभ तू ही अंत, तू सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।
देख लिया? नहीं चलो।